नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं MASTER Video Official. आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। अभी हम जो 8th Pay Commission आने वाला है उस पे बात करने वाले हैं और काफ़ी बेसिक जो एक नॉर्मल स्टूडेंट या कैंडिडेट या जो एम्प्लॉय है वो सभी समझ पाएंगे, क्योंकि अगर आप न्यूज़ देखो या अलग-अलग जगह देखते होंगे तो काफ़ी ये कॉम्प्लिकेटेड टाइप का लगता है कि कितना बढ़ेगा, बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा। तो उसी पे अभी हम पूरा बात करेंगे, क्योंकि दो तीन दिनों से ये काफ़ी न्यूज़ में आ गया है, संसद होने हर जगह देखोगे न्यूज़ चैनल पे हर जगह ये थोड़ा तुल पकड़ लिया है, तो उसी पे अभी हम पूरा बात करेंगे। पर इससे पहले बता दें, आप रेलवे के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें आपको किरण इंस्टीट्यूट के द्वारा जो बुक पब्लिश किया गया है वो आपको हेल्प करेगा, जिसमें कि सामान्य ज्ञान का एक सामान्य ज्ञान का ONELINER जो एनसीईआरटी बेस्ड है और रेलवे का मैथ और रीजनिंग। अभी तक जो भी एग्जाम हुआ है रेलवे का उन्नीस सौ छियानवे से लेकर अभी तक जो भी एग्जाम हुआ है सबका इसमें क्वेश्चन डिटेल आंसर के साथ दिया गया है और सब एक्सरसाइज वाइज दिया गया है, ताकि आपको पता भी चल पाएगा किस एक्सरसाइज से अधिक हार्ड क्वेश्चन आता है और किससे आसान क्वेश्चन आता है। तो ये दोनों बुक, चारों बुक जो है ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों जगह मिल जाएगा। ऑनलाइन का लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, ऑफलाइन आपको नज़दीकी शॉप पे मिल जाएगा। जरूर विजिट कीजिएगा, क्योंकि जो भी एग्जाम हो रहा है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और सारा टीसीएस के बेस्ड जो होता है उस पर हो रहा है, तो ये आपको एग्जाम में हेल्प करेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जरूर विजिट कीजिएगा। अब पहले बात करते हैं इसका कि 8th Pay Commission, जैसे अगर आ, देखें सेवेंथ Pay Commission जो है वो दो हज़ार सोलह में आया हुआ था, लेकिन उसका जो कमेटी था वो दो हज़ार चौदह में बन चुका था, सब यही कह रहे हैं। लेकिन जो दो हज़ार छब्बीस में अभी आना है, दो हज़ार छब्बीस में आना है, तो उस हिसाब से जो कमेटी है वो दो हज़ार चौबीस में बन जाना था, लेकिन अभी तक नहीं बना है, तो ये थोड़ा संशय है। तो इस पे उन लोगों का ये रिप्लाई था कि दो हज़ार सोलह की जो बात है वो चुनाव था दो हज़ार चौदह में और एक बड़ा मूवमेंट टाइप का था, कांग्रेस के पास कुछ ऐसा था नहीं, तो इन लोगों ने इसीलिए दो हज़ार चौदह के स्टार्टिंग में ही जो था वो Pay Commission का स्थापना कर दिया था। जबकि Pay Commission में ऐसा कुछ करने के लिए नहीं होता कि उतना पहले आप उसका स्थापना कर दो और दो साल लग जाता है, ठीक है। तो ये तीन से चार महीने का काम होता है, आसानी से हो जाता है। तो इन लोगों का ऐसा रिप्लाई था, तो इसीलिए दो हज़ार छब्बीस में Pay Commission आएगा ही आएगा। लेकिन इसका स्थापना जो है जब दो हज़ार पच्चीस में जो बजट है ना वो पेश हो जाएगा, उसमें आपको देखने को मिलेगा और उसके बाद उसका स्थापना किया जाएगा। तो ये तो क्रिस्टल क्लियर हो गया कि जैसा उन लोगों के अकॉर्डिंग है कि दो हज़ार छब्बीस में जो 8th Pay Commission है वो आएगा ही आएगा, ठीक है। अब बात करते हैं कि सैलरी उसमें कितना बढ़ेगा। इससे पहले आपको पुराना वाला, अच्छा एक चीज़ देखिए, इस वाले ये जो डाटा है इसमें देखिए आप, अभी जिन लोगों का सैलरी होगा तो वो लोग जानते होंगे डीए जो महंगाई भत्ता होता है वो कितना है अभी तिरपन परसेंट है।
और ये क्या होता है कि जैसे मान लो जैसे सेवेंथ या सिक्स्थ पे कमीशन था, फिर आया सेवेंथ Paycommission, और अभी क्या होगा, अब 8th Pay Commission आएगा। तो जो आपका बेसिक होता है, बेसिक सैलरी जो होता है, उसमें जो भी आपका डीए होता है वो दोनों को ऐड कर देता है, और फिर जो नेक्स्ट Pay Commission आता है उसमें आपका डीए क्या हो जाता है, जीरो, ठीक है, और फिर तीन परसेंट चार परसेंट बढ़ता चला जाता है। तो सबसे बड़ा डिफरेंस अगर आप देखो तो सेवेंथ Pay Commission जब आया था 2016 में, उस टाइम डीए 125% था, लेकिन अभी जो अपना 8th Pay Commission आएगा, अभी अगर आप देखो तो अभी मंथ चल रहा है ग्यारहवां महीना, नवंबर चल रहा है, तो अभी अपना कितना है, तिरपन परसेंट है, और फिर जनवरी में तीन परसेंट बढ़ जाएगा दो हज़ार पच्चीस वाले में, और फिर जुलाई में तीन परसेंट बढ़ जाएगा, और फिर दो हज़ार छब्बीस के जनवरी में तीन परसेंट बढ़ जाएगा, यानी नौ जोड़ दो तो बासठ परसेंट जो है उस टाइम तक अपने लोगों का डीए रहेगा। ये क्लियर है। अब इतना बड़ा डिफरेंस है, उस टाइम में डीए काफ़ी अधिक बढ़ रहा था, अभी डीए क्या है, काफ़ी कम बढ़ा है। ये तो समझ में आ गया। अब डीए के साथ क्या होता है, देखिए अभी हम स्टार्टिंग में ही गए हैं कि डीए में आपका बेसिक सैलरी ऐड कर दिया जाता है। बेसिक अगर हंड्रेड परसेंट है, ठीक है, और डीए आपका यहाँ पे देखो एक सौ पच्चीस परसेंट ऐड हुआ, तो एक सौ पच्चीस इसमें आप ऐड कर दो तो कितना हो गया, दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस परसेंट, यानी अगर आप फैक्टर देखो डीए मर्ज का तो वो क्या हुआ, two point two five percent, मतलब इसको हंड्रेड से डिवाइड दे दिएगा और कुछ खास नहीं। वैसे ही अगर आप इस साल करेंगे तो क्या होगा, एक सौ में बासठ ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, एक सौ बासठ हो जाएगा, यानी one point six two percent जो होगा डीए मर्ज के बाद हो जाएगा। ये यहाँ तक आसानी से समझ में आ रहा होगा। अब इंक्रीज बाय Pay Commission जो है, इसका मतलब ये है कि, कि सरकार आपके सैलरी में कितना बढ़ाना चाह रही है। तो वो पिछले साल जो था वो था चौदह परसेंट, चौदह दशमलव तीन परसेंट। उससे पिछली बारे में जो सिक्स्थ Pay Commission था उसमें अधिक था, बत्तीस परसेंट के आसपास था, सबसे अधिक उतना ही था। लेकिन अगर आप स्टार्टिंग से देखो तो वही बारह परसेंट, अठारह परसेंट, पंद्रह परसेंट, चौदह परसेंट ऐसा ही रहा था। तो हम इस बार भी चौदह परसेंट, चौदह दशमलव तीन परसेंट ही अगर इंक्रीज कर दे तो याद रखिएगा इसमें इंक्रीज होता है, डीए मर्ज वाले में उतना इंक्रीज होता है। तो आप क्या करोगे, वन पॉइंट सिक्स टू को जीरो पॉइंट टू थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका रिजल्ट क्या हो जाएगा, टू पॉइंट फाइव सेवन। इस बार अगर हम उस हिसाब से इंक्रीज करें तो, क्योंकि पिछली बार भी क्या था टू पॉइंट टू फाइव था, उसमें हम क्या किए थे, फोर्टीन पॉइंट थ्री से मल्टीप्लाई किए थे तो कितना आ गया था टू पॉइंट फाइव सिक्स, इतना इंक्रीज हुआ था। इसका फ़ायदा क्या हुआ था, अगर आप यहाँ पे देखो तो जो सिक्स्थ पे टाइम में सेवन थाउजेंड सैलरी था उसको अगर आप इस टू पॉइंट फाइव सेवन से मल्टीप्लाई करोगे, सेवन थाउजेंड को टू पॉइंट सेवन फाइव या five seven, two point five seven से मल्टीप्लाई करोगे तो सैलरी क्या आ रहा था, अठारह हज़ार रुपया जो था बेसिक बन रहा था, लेवल वन वाले पोस्ट की हम बात कर रहे हैं। इस बार अगर हम करेंगे तो आपका ये जो बढ़ के आएगा वो कितना आएगा, टू पॉइंट फाइव सेवन आएगा, मतलब थोड़ा का, अच्छा ये मैंने मल्टीप्लाई में आई थिंक कुछ चेंज नहीं किया, इसको ये गलत है, इसको अगर हम सही करें तो जीरो पॉइंट यहाँ पे क्या आया है, टू थ्री आया हुआ है। यहाँ पे इस दोनों को ऐड करेंगे, टू और थ्री फाइव, इधर एट और इधर वन, यानी वन पॉइंट एट फाइव आएगा, ठीक है। तो वन पॉइंट एट फाइव से हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, इधर एट हो जाएगा। तो जैसे अभी एटीन थाउजेंड है, एटीन थाउजेंड है, इसको क्या करेंगे हम वन पॉइंट एट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी रफली अगर हम टू से मल्टीप्लाई करें तो थर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास होगा, थोड़ा कम कर दो, मतलब बत्तीस से तैंतीस हज़ार के आसपास जो है उनका बन जाएगा वो। तो ठीक ठाक दुगुना से तो नहीं, पर थोड़ा बहुत वन पॉइंट सेवन फाइव या वन पॉइंट एट कह सकते हो, इतना कम से कम बढ़ेगा। अब थोड़ा बहुत फंस कहाँ जा रहा है, बहुत लोग कह रहे हैं कि ये जो है ना, आ, जो लास्ट में वन पॉइंट एट फाइव आया, इसको कह रहा है कि फाइव परसेंट बढ़ जाएगा, तो ये मुश्किल है। हालांकि मांग किया ज़रा अगर हो जाए तो ठीक ही है, पर वो मुश्किल है, उतना नहीं बढ़ने वाला। पर वन पॉइंट एट फाइव से तो पक्का मल्टीपल होगा, उससे कम का मुझे नहीं लग रहा चांस, क्योंकि कितना भी कम करे तो अगर जैसा अभी तक बढ़ता आ रहा है वैसा भी करे तो इतना हो जाएगा। आई होप समझ में आया होगा काफ़ी बेसिक तरीके से। अगर आपका अपना निकालना है, आप किस पे ग्रेड में है, उसको आप वन पॉइंट एट फाइव से मल्टीप्लाई कीजिए। जैसे जो अट्ठाईस सौ ग्रेड पे में होंगे तो वो अपना अट्ठाईस सौ को जो है ना वो मल्टीप्लाई कर लीजिए वन पॉइंट एट फाइव से, तो आपका बेसिक पे इतना चला जाएगा। जो बयालीस सौ ग्रेड पे वाले होंगे तो वो बयालीस सौ को वन पॉइंट एट फाइव से मल्टीप्लाई कर लीजिए। वैसे जो चौवन सौ वाले होंगे, छियालीस सौ वाले होंगे, सब अपना सैलरी को वन पॉइंट एट फाइव से अगर मल्टीप्लाई कर लेंगे तो वो उनका बेसिक हो जाएगा। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो कि उस टाइम में क्या था, सात हज़ार था, लेवल टू वाले का कितना था, सतहत्तर सौ तीस रुपया था। उसको आप क्या कर लो, आ, इस वाले से टू पॉइंट फाइव सेवन से मल्टीप्लाई करोगे तो वो आपका निकल के आ जाएगा। तो बस यही है, आसान तरीके से आई थिंक समझ में आ गया होगा। फिर भी कुछ अगर दिक्कत हुआ हो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, हम कोशिश करेंगे और आसान तरीके से समझाने का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।